अगर आपको भी सुबह की भाग दौड़ में समझ नहीं आता कि क्या बनाएँ तो ये वीडियो आपके लिए है। तो मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक नाश्ता, और वो भी सिर्फ़ एक कटोरी चावल से बनने वाला। बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। वीडियो आप पूरी देखिएगा। चलिए फिर बनाते हैं बहुत ही टेस्टी चावल का नाश्ता। सबसे पहले मैंने यहाँ एक बाउल ले लिया है और इसमें डाल रही हूँ एक कटोरी चावल। चावल आप कोई से भी ले सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। और अब हम इन चावलों में पानी डालकर अच्छे से इनको धो लेंगे। देखिए चावल मैंने धो लिए हैं अच्छे से। अब इसमें पानी डालकर एक घंटा रख दूँगी। आप चाहे तो इसे ओवरनाइट भी भिगोकर रख सकते हैं।
एक घंटा हो चुका है और ये देखिए, चावल भी हमारे अच्छे से फूल गए हैं। अब लेंगे हम एक ब्लेंडर और ये जो चावल हमने भिगोए थे वो भी इसमें डाल देंगे। साथ ही इसमें डालेंगे आधा कटोरी दही। अगर आपका दही हल्का सा खट्टा हो तो भी आप वो दही ले सकते हैं। और अब इसका एक फाइन पेस्ट बना लेना है, कोई पानी वानी नहीं डालना है। और ये देखिए हमारा बैटर अच्छे से पिस गया है। अब इस बैटर को हम एक बोल में निकाल लेंगे। बिल्कुल स्मूथ मैंने चावल को पीस लिया है, आप देख सकते हैं। और अपने राइस नमकीन केक को स्मूथ और जालीदार बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप के बराबर सूजी। और ये लीजिए हम इस सूजी को इसमें डाल देंगे। अब इसको अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इस नमकीन केक को फ्लेवरफुल बनाने के लिए।
तो चलिए अब चलते हैं दूसरी तरफ़।
और मैंने गैस पे रखा है एक तवा और उसमें थोड़ा ऑयल डाला है और एक चम्मच सरसों डाली है और एक चम्मच थोड़ा जीरा डाला है और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है और कुटा हुआ अदरक डाला है एक चम्मच। अब जो हमने ये तड़का बनाया है राइस मिक्स में डालेंगे। साथ ही ये हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, मैंने तो इसमें सिर्फ़ एक चम्मच डाला है। और साथ ही इसमें कुछ डाल रही हूँ मैं धनिया की पत्तियाँ। और मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप चाहे तो इसमें कुछ वेजीज भी डाल सकते हैं, जैसे कि प्याज, गाजर, टमाटर। मैं ऐसे ही बनाती हूँ तो ऐसे भी बहुत टेस्टी बनता है। अब लेनी है एक थाली, सिंपल जो भी जो सबके घरों में होती हैं थालियाँ। अब इसमें डालना है थोड़ा ऑयल, यानी कि दो चार बूंदें, और उस इसको ग्रीस कर लेना है अच्छे से। हम ऑयल इसलिए लगा रहे हैं ताकि हमारा हमारा जो राइस केक है इस पर चिपके नहीं।
और ये लीजिए, हमने थाली पे अच्छे से ऑयल ग्रीस कर लिया है। अब जो हमारा ये राइस केक बैटर है, इसमें डालना है हमें एक इनो। और साथ ही इनो के ऊपर हमें कुछ बूंद पानी की डाल देनी है। अब इसे एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है, ज़्यादा मिक्स नहीं करना है। इनो के ऊपर पानी हमने इसलिए डाला है ताकि कोई भी लम्स सूखा सूखा ना रहे। और ये देखिए बबल्स भी आ रहे हैं हमारे राइस बैटर में। अब जो हमने थाली ग्रीस की थी, उस थाली में बैटर को डाल देंगे। जिस भी बर्तन में आप बैटर डालें तो उसमें थोड़ी जगह छोड़ देनी है, जिससे कि ये राइस केक फूले, थोड़ी जगह मिलनी चाहिए।
कढ़ाई में पानी गर्म करने रख दिया था, उसके अंदर स्टैंड रख दिया था और ये थाली में जो हमने बैटर डाला था, हम इसको इस पे रख देंगे और ऊपर से इसको पे एक बर्तन ढक देंगे। अब हम इसको लो फ्लेम पे अच्छे से पंद्रह मिनट के लिए स्टीम होने देंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, अब इसको चेक करते हैं, कोई भी टूथपिक से चेक कर सकते हैं। टूथपिक साफ निकली है तो इसका मतलब बन गया है। और अब इसको हम निकाल लेंगे और ठंडा होने रख देंगे। जब तक चलते हैं हम इसकी मज़ेदार और चटकारेदार चटनी बनाने के लिए। सबसे पहले लेनी है हमें एक लहसुन की कलियाँ, जिसको मैंने छील लिया है, और एक चम्मच रेड चिली पाउडर और आधे चम्मच चीनी डालनी है और एक चम्मच मैंने नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। अब मैंने एक तवा गैस पर रखा है, उसमें डालेंगे थोड़ा ऑयल और तेल को गर्म होते ही वो उसमें हम चटनी डाल देंगे जो हमने वो चटनी रेडी की थी। और चटनी को अच्छे से भून लेंगे। लेनी है हमें दो चम्मच दही और उसमें दो चम्मच पानी डालना है हमें। और इस दही को चटनी में डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। और रेडी है हमारी मज़ेदार और चटकारेदार चटनी। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है। इसको अब राइस केक के साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी। हमारा राइस नमकीन केक बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब हम एक नाइफ से इसकी किनारियाँ निकाल लेंगे। अब इसको काट कर पीसेस बना लेंगे। मैं इसको पिज़्ज़ा की तरह शेप दे रही हूँ, आप चाहें तो अपनी मर्ज़ी से कैसे भी काट सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। और रेडी है हमारा यूनिक स्टाइल राइस केक। और ये देखिए आ गया ना आपके मुंह में भी पानी। आप इसे ज़रूर बनाइए और अपने बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी ज़रूर दीजिए। आपके बच्चों को भी ये बहुत पसंद आने वाला है। और आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताया करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल shabana home kitchen को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।